Radhe Radhe everyone, mypacificwall में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि सौ सेरे का नियम हम कैसे उठाते हैं। makar sakranti se sau sere का नियम उठाया जाता है। तो सौ सेरे का नियम हम कैसे उठाते हैं, सौ सेरे में हमें किन किन चीजों का दान करना चाहिए, क्या चीजें हमें दान नहीं करनी चाहिए, कब कितना दान करना चाहिए, ये संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मिलेगी। तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। सबसे पहले तो देखिए, सौ सेरे में सौ चीजों का दान किया जाता है। हर चीज एक किलो जरूरी होती है। सौ सेरे का नियम makar sakranti से शुरू किया जाता है और अगली makar sakranti तक यानी कि पूरे एक साल में सौ सेरे पूरे किए जाते हैं। तो आज की वीडियो में अब हम देख लेंगे कि हमें कौन-कौन सी चीजों का दान करना चाहिए और वीडियो के अंत में मैं आपको बता दूंगी कि कौन-कौन सी वो चीजें हैं जिनका दान हमें नहीं करना चाहिए। आसानी से आप पूरे सौ सेरे एक साल में किस तरह से कंप्लीट कर सकते हैं। साथ ही हम ये भी देखेंगे कि सौ सेरे में हम सोने चांदी का दान कैसे करें, एक किलो सोना और एक किलो चांदी हम कैसे दान कर सकते हैं। देखिए, जो भी चीजें हम अपने दैनिक जीवन में यूज करते हैं, जो भी जिन चीजों का हम इस्तेमाल करते हैं, वो सभी चीजें सौ सेरे में दान की जाती हैं। सभी चीजों के दान करने का अलग-अलग महत्व होता है, अलग-अलग फलों की हमें प्राप्ति होती है, इसीलिए सौ सेरे दान किए जाते हैं ताकि हमारे हाथ से सभी चीजों का दान हो जाए। सौ सेरे का नियम उठाने के लिए makar sakranti यानी सकरात के दिन सुबह सुबह स्नान करने के बाद अगर आपने चूरमा बनाया है तो आप एक किलो चूरमा ले लीजिए। जो भी चीज आप दान करते हैं ना, एक किलो जरूर होनी चाहिए। तो या तो आप एक किलो चूरमा ले लीजिए या फिर आप मूंग चावल की खिचड़ी ले सकते हैं। तो ये चावल में हरा जो मूंग होता है, मूंग की दाल मिलाकर हम खिचड़ी बना लेंगे एक किलो, या फिर आप खिचड़ी ले लीजिए, या फिर आप तिल का दान करके भी ये नियम शुरू कर सकते हैं। तो आप रेवड़ी ले लीजिए या गुड़ और तिल ले लीजिए, या फिर आप हरा साग यानी कि पालक, बथुआ, कोई भी जो हरी सब्जी होती है वो ले सकते हैं। इनमें से कोई भी एक या दो चीज आप ले लीजिए। जो भी चीज लेंगे वो एक किलो होनी जरूरी है। उसके ऊपर हम दक्षिणा रख लेंगे। दक्षिणा रख के देखिए हम इसको मिनस देंगे। तो हाथ में हम थोड़ा सा जल लेंगे, अपने पल्लू हाथ में लेके उसमें थोड़ा सा जल हम ले लेंगे और उसके बाद इसको दो बार हम वार देंगे। इस तरह से देखिए, हाथ में थोड़ा सा जल लेके दो बार इस तरह से वार के हाथ जोड़कर हम संकल्प करेंगे कि आज से हम सौ सेरे का नियम ले रहे हैं। हे भगवान, आप ये नियम पूरा करने में हमारी सहायता करें और अगर हमसे कोई गलती रह जाती है तो उसके लिए हमें क्षमा करें। ये कह के makar sakranti के दिन से हम ये नियम शुरू कर देते हैं। तो सौ सेरे इस तरह से हमने उठा लिए हैं। अब ये चीजें हम किसी को भी दान कर देंगे। तो ये दान हमें किसे करना है? आप किसी भी जरूरतमंद को ये चीजें दान दे सकते हैं। मंदिर में आप ये दान पहुंचा सकते हैं, या आपके परिवार में जो भी कोई आपसे बड़ा है रिश्ते में, जैसे आपकी जेठानी, आपकी सासू जी, आपकी ननद, उन सबको भी आप ये दान दे सकते हैं। अब देखिए सौ सेरे में हमें क्या-क्या चीजें दान करनी होती हैं ये मैं बता देती हूँ। सौ सेरे में हमें देखिए मसालों का दान जरूर करना चाहिए। जैसे हम हल्दी दैनिक जीवन में यूज करते हैं तो हल्दी जरूर दान दें, नमक का दान जरूर दें क्योंकि नमक सबसे ज्यादा यूज किया जाता है। इसके साथ ही आप मीठे का दान जरूर करें, जैसे आप बूरा ले सकते हैं मीठे में, साथ ही आप राजमा ले सकते हैं, जो चीजें हम घर में यूज करते हैं वो सभी लगभग हम दान करते हैं। राजमा आप दान कर सकते हैं, चने आप दान कर सकते हैं। तो जैसे काले चने हैं तो ये हम एक किलो ले लेंगे, ये दान कर देंगे। छोले जो काबुली चने आते हैं वो आप दान कर सकते हैं। बस हमें ये ध्यान रखना है कि जो भी चीज आप दान करेंगे ना वो एक किलो होनी चाहिए। जैसे मैंने जीरा लिया है, ये ढाई सौ ढाई सौ ग्राम के पैकेट है, तो चार पैकेट लेके मैं एक किलो दान कर दूंगी। आप एक किलो रायते की बूंदी दे सकते हैं, एक किलो आप डिटर्जेंट पाउडर जिसे आप कपड़े धोते हैं वो दान कर सकते हैं। सर्दियों में इजी से कपड़े धोते हैं तो आप चाहे तो आप एक किलो इजी दान कर सकते हैं। इसके साथ ही बर्तन धोने का साबुन आप दान कर सकते हैं। और दालों का दान भी हमें जरूर करना चाहिए। मूंग की धुली हुई दाल आप दे सकते हैं, साबुत मूंग की दाल दे सकते हैं, मसूर की दाल आप दान कर सकते हैं, कसूरी मेथी आप दान कर सकते हैं। बहुत सारे मसाले घर में जो भी हम यूज करते हैं वो सभी आप दान कर सकते हैं। साथ ही देखिए आप बिस्किट दान कर सकते हैं। आप चाहे तो जैसे पार्ले जी के अलग से एक किलो बिस्किट ले लिए, दूसरी तरह के अलग से एक किलो बिस्किट ले लिए, वो दान कर दें, या आप सभी बिस्किट मिलाकर एक किलो तुलवा के वो दान कर सकते हैं। तो जैसी सुविधा हो उसके हिसाब से बिस्किट दान कर दीजिए। कॉर्नफ्लेक्स आप दान कर सकते हैं, मैक्रोनी दान कर सकते हैं, पास्ता दान कर सकते हैं, चीनी आप दान कर सकते हैं। तो चीनी में आप देखिए चीनी भी ले सकते हैं, खांड भी ले सकते हैं और बूरा भी ले सकते हैं। तीनों चीजें आप दान कर सकते हैं एक एक किलो। आप चाहें तो मैगी आप दान कर सकते हैं, तो मैगी के पैकेट लाके उन्हें एक किलो तुलवा के आपको दान कर सकते हैं। ध्यान रहे कि प्याज लहसुन इसमें नहीं होना चाहिए। इसके साथ ही ड्राई फ्रूट जरूर दान करने चाहिए। तो आप गोला ले सकते हैं एक किलो, मखाने आप ले सकते हैं एक किलो, बादाम ले सकते हैं, काजू ले सकते हैं, और आप चाहे तो सभी ड्राई फ्रूट एक साथ मिला के भी आप एक किलो दान कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट का दान भी हमें जरूर करना चाहिए। इस तरह से दैनिक जीवन में जो चीजें हम यूज करते हैं वो बहुत सारी चीजें होती हैं, उन सभी का दान आप कर सकते हैं। और साथ में ही देखिए जो सब्जियां होती हैं उनका दान भी हमें जरूर करना चाहिए। कहते हैं जो हम दान करते हैं वही हमें मिलता है, तो जो भी सब्जियां हैं वो भी हमें जरूर जरूर दान करनी चाहिए। मिठाइयां हमें जरूर दान करनी चाहिए, तो जो भी मिठाइयां आप दान कर सकते हो मिठाइयां दान करें। चाय की पत्ती हमें दान जरूर करनी चाहिए। चाय पीने की आदत लगभग सभी को होती है, तो चाय की पत्ती का भी इस तरह एक किलो का पैकेट लेके आप वो दान कर सकते हैं। आप चाहे तो आप दो तरह के सर्फ भी दान कर सकते हैं। मूंगफली हमें जरूर दान करनी चाहिए। इसके साथ ही देखिए सुहाग दान करना भी बहुत ही शुभ माना जाता है। तो आप एक सुहाग पिटारी बना लीजिए, यानी एक किसी भी पॉलोथीन में या किसी टोकरी में आप सुहाग की सारी चीजें इकट्ठी कर लीजिए, उन्हें एक किलो तुलवा कर और फिर वो किसी को भी आप मिनस के दान दे सकते हैं। तो सुहाग की चीजें हमें जरूर जरूर दान करनी चाहिए। इसके साथ ही हम अपने जीवन में घी और तेल का बहुत इस्तेमाल करते हैं, तो घी तेल का भी दान हमें जरूर करना चाहिए। एक किलो होनी चाहिए ये चीज भी। इसके साथ ही हमें दूध, दही, लस्सी का दान भी जरूर करना चाहिए। और कपड़ों का दान आप जरूर करें। कपड़ों का जब आप दान करेंगे या तो कोई भी एक कपड़ा आप ऐसा ले लीजिए जो एक किलो का हो जाए, उसे तुलवा के आप दान कर दीजिए। या फिर हम क्या करेंगे कि गर्म कपड़े एक किलो दान कर देंगे, तो गर्म कपड़े हम ले लेंगे, जैसे शॉल, लोई वगैरह ले लेंगे, उसको एक किलो तुलवा कर वो दान कर देंगे।
और जो अलग से जो कॉटन के कपड़े होते हैं या जो सिंथेटिक कपड़े होते हैं वो लेके उन्हें भी हम एक किलो तुलवा के दान कर देंगे। तो जैसे मैंने गर्म कपड़े ले लिए, इधर ठंडे कपड़े ले लिए, तो ये एक एक किलो दो चीजें हो जाएंगी हमारी, ये हम दान कर देंगे। या फिर आप सभी को एक साथ तुलवा के, जो भी कपड़े आप दान करना चाहते हैं उन सभी को एक साथ तुलवा के एक किलो हम ये कपड़े दान कर देंगे। इस तरह कपड़े का दान हमें करना चाहिए। और देखिए धातुओं का दान भी हमें जरूर करना चाहिए, जैसे पीतल, तांबा, लोहा, इन चीजों का भी दान हमें जरूर करना चाहिए। तो आप चाहें तो देखिए जैसे आप पीतल के बर्तन ले लीजिए, एक किलो पीतल आप दान कर सकते हैं। तो अगर आप खाली पीतल दान करना चाहते हैं तो एक किलो पीतल हम ले लेंगे। तांबा हम एक किलो ले लेंगे, तो एक किलो तांबे के बर्तन आप कोई भी लेकर एक किलो तुलवा के दान कर सकते हैं। स्टील हम एक किलो ले लेंगे और स्टील में लोहा भी मिक्स होता है तो इससे लोहे का भी दान हो जाता है, तो एक किलो स्टील आप ले सकते हैं। कोई भी बड़ा बर्तन हो वो ले सकते हैं एक किलो का, या छोटे बर्तनों को भी एक किलो तुलवा सकते हैं। या आप चाहें तो तांबे, पीतल, स्टील के बर्तन इकट्ठा करके इन सभी बर्तनों को एक किलो तुलवा के और फिर आप ये दान कर सकते हैं। इसमें आपका लोहा भी दान हो जाता है, स्टील भी दान हो जाता है, पीतल भी और तांबा भी, सारी चीजें एक बार में ही दान हो जाती हैं। तो सभी धातुओं के जो बर्तन हैं उनको इकट्ठा करके एक किलो तुलवा के वो भी आप दान कर सकते हैं। सौ सेरे में सोने चांदी का दान भी जरूर किया जाता है, लेकिन एक किलो सोना एक किलो चांदी देना सभी के बस की नहीं होता है, ये दान करना बहुत मुश्किल होता है। तो सोने चांदी का दान हम कैसे करेंगे? हम सोने और चांदी की कोई भी एक एक चीज ले लेंगे। जैसे हम सोने की नोजपिन ले लेंगे, तो ये छोटी सी नोजपिन है, देखिए आप अपने बजट के अनुसार ले सकते हैं, बहुत ज्यादा महंगी नहीं आती है। तो सोने की हम नोजपिन ले लेंगे। चांदी के हम बिछिए ले लेंगे, तो इस तरह के एक जोड़ी बिछिए हम चांदी के ले लेंगे। आप चाहें तो चांदी का आप छल्ला भी ले सकते हैं या फिर आप बिछिए ले सकते हैं, ये दोनों चीजें हम ले लेंगे। और आप चाहें तो आप चांदी की पाजेब ले सकते हैं, तो अगर आप पाजेब लेना चाहें तो पाजेब ले सकते हैं, यानी पायल ले सकते हैं। पायल ना भी लेना चाहें तो कोई बात नहीं है, सिर्फ आप चांदी के बिछिए ले लीजिए। तो बिछिए और नोजपिन हम ले लेंगे। अब सोने का दान हमें कैसे करना है, एक किलो हम चने की दाल ले लेंगे, उसमें हम ये नोजपिन डाल देंगे, तो ये सारा हमारा सोने के बराबर हो जाएगा। नोजपिन को आप सीधा ना डालें, नहीं तो आपको दाल में नोजपिन मिलेगी ही नहीं, ये गुम हो जाएगी। किसी भी पेपर में आप लपेट दें इसको या किसी पॉलिथीन में डाल के फिर आप ये दाल में मिक्स कर दें, ताकि इजीली ये जिसको भी आप देंगे उसको मिल जाएगी। और उसको पहले ही आप बता दें कि आपने इसमें सोने की नोजपिन डाली है, ताकि वो इसे निकाल लें। तो इस तरह से देखिए एक किलो सोना हो गया है। अब हम एक किलो चांदी लेंगे, तो चांदी के लिए हमें चावल लेने हैं और ध्यान रहे कि चावल टूटे हुए नहीं होने चाहिए, बिल्कुल साबुत चावल हमें लेने हैं। अब चावल में देखिए हम ये जो हमने पाए बिछिए लिए हैं, ये बिछिए हम डाल देंगे। जो भी चांदी की चीज आपने ली है वो आप डाल दीजिए। उसके बाद हम इन्हें मिनस के किसी को भी हम ये दान दे देंगे। दक्षिणा हमें जरूर रखनी है, तो ये आप ध्यान रखेंगे।
अगर आप एक एक ही इंसान को ये दे रहे हैं तो फिर तो आप एक ही दक्षिणा रख देंगे, यानी दोनों चीजों पर एक दस रुपए, पांच रुपए, सौ रुपए, जो भी आपकी श्रद्धा है वो आप दे दीजिए। लेकिन अगर आप ये अलग अलग लोगों को दान कर रहे हैं तो फिर आपको अलग अलग दान दक्षिणा देनी होगी, यानी दो लोगों को अगर ये दे रहे हैं तो दो जगह आपको दक्षिणा देनी होगी। सौ सेरे का जब भी आप दान करते हैं ना, तो जितने लोगों को आप ये दान दे रहे हैं उनको आपको दक्षिणा साथ में जरूर देनी होती है, चाहे आप दो रुपए दें लेकिन दक्षिणा के साथ में जरूर दे दें। तो इस तरह से हमें सोने और चांदी का दान करना होता है। फ्रेंड्स, सौ सेरे का नियम वैसे तो एक साल में ही पूरा करना होता है, लेकिन अगर आप एक साल में ना भी पूरा कर पाए तो फिर आप दो साल, तीन साल, चार साल में ये दान पूरा कर सकते हैं। पांच साल से ज्यादा समय हमें इसे पूरा करने में नहीं लगाना चाहिए। और सौ सेरे के दान के लिए किसी विशेष दिन की जरूरत नहीं होती है। एक बार सौ सेरे शुरू करने के बाद साल के बीच में आप किसी भी दिन ये दान कर सकते हैं। जब भी आप सामान लेके आएंगे, जब भी सुविधा हो, आप ये चीजें लेके मिनस के और ये दान दे सकते हैं। पूरी सौ चीजें हमें दान देनी होती हैं और हर चीज एक किलो होना जरूरी होता है। अब हम देख लेते हैं कि हमें क्या क्या चीजें दान नहीं करनी चाहिए। तो देखिए, सौ सेरे का जब आप दान करेंगे तो ध्यान रखें कि प्याज, लहसुन, मांस, मदिरा, इन चीजों का दान बिल्कुल नहीं किया जाता है। अगर आप मैगी दान करते हैं या आप पास्ता दान करते हैं तो भी हमें ध्यान रखना चाहिए कि इसमें प्याज लहसुन नहीं होना चाहिए। तो तामसिक जो चीजें होती है ना, उनका बिल्कुल भी दान नहीं किया जाता है। और सौ सेरे का दान जीवन में एक बार ही किया जाता है। वैसे तो दान आप कभी भी कर सकते हैं, किसी भी चीज का दान आप करेंगे शुभ रहेगा, लेकिन सौ सेरे का जो संकल्प होता है ना, वो एक बार ही किया जाता है। एक बार आपने सौ सेरे कर लिए तो आपको दोबारा सौ सेरे करने की जरूरत नहीं होती है, लेकिन एक बार आप सौ सेरे जरूर लें ताकि आपके हाथों से लगभग सभी चीजें दान हो जाएं। देखिए, हर चीज के दान करने का अलग अलग महत्व और अलग अलग फल प्राप्त होता है। किस चीज के दान करने से क्या फल मिलता है, इसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगी जिससे आपको इसकी जानकारी मिल जाएगी। इसके साथ ही देखिए, makar sakranti से बहुत सारे नियम लिए जाते हैं, बहुत सारी कहानियां सुनने के नियम लिए जाते हैं। वो कहानियां कैसे सुनेंगे, उनका उद्यापन कैसे करेंगे, makar sakranti पर हम क्या क्या दान कर सकते हैं, किस तरह से हमें दान करना है, इन सभी विषयों पर आपको वीडियो चैनल पर मिल जाएंगी। सभी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उन्हें भी एक बार जरूर देखना। और सौ सेरे के नियम को लेकर अगर आपको कोई भी संशय है, आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं आपका डाउट क्लियर करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, वीडियो अगर आपके लिए थोड़ा बहुत भी यूजफुल हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और हिंदू धर्म के सभी तीज त्योहारों की संपूर्ण जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।